हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तू मैं चानल, मैं हूँ आपकी दोस प्रीती आप सभी को गड़े चतुर्थी की हार्दिक शुप कामना है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गड़े जी बहुत बड़े फूरी थे इसलिए जब कभी भी गड़े जी का आगमन होता है तो हम हर रोज उन्हें नएने भोग चड़ाते हैं कभी हम उन्हें बेसन की लड़ू चड़ाते हैं तो कभी बेसन की बरफी आज मैं गड़े जी को चड़ाने के लिए लेके आई हूँ बेसन केक की रेसिपी जी हां सही सुना आपने बेसन का केक तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बेसन केक हमें इसके लिए चाहिए आधा कप कंडेंस्ट मिल्क अगर आपके पास कंडेंस्ट मिल्क नहीं है तो आप आधा कप दही ले सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे आधा कप तेल और कंडेंस्ट मिल्क को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है जैसा कि आप सब जानते हैं कि कंडेंस्ट मिल्क बहुत मीठा होता है इसलिए हम इसमें सिर्फ एक चौँ थाई कप चीनी डालेंगे अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके एक कप बेशन डालेंगे मैंने एक कप बेशन में एक छोटा चमत बेकिंग पाउडर और आथा छोटा चमत बेकिंग सोडा डाल कर छान लिया है और हमें ध्यान रखना है कि उसमें बिल्कुल भी गाठे ना हो बैटर ज्यादा गारा लगने पर हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं अब इस स्टेज पर मैं इसमें डालूँगी दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर इससे इसका फ्लेवर और भी बढ़ी आएगा यहां पर मैं इसमें डाल रही हूं क्रस्ट इलाइची मैंने चार पाच इलाइची को क्रश करके इसमें डाल दिया है आप चाहे तो इसमें वेनीला एसेंस या कोई और एसेंस का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब गड़ेची के लिए भोग का प्रसाद बन रहा है तो ड्राइफ्रूट्स डालना तो बनता है यहां पर मैंने लिया है कुछ कटे हुए बादा और सुल्तानाज आप चाहे तो अपनी पसंद का कोई भी ड्राइफ्रूट्स इसके उपर डाल सकते हैं अब हम इसे 180 डिग्री पर 30 से 35 मिनिट के लिए बेक करेंगे बहुत यह टेस्टी बेसन केक बन कर तयार हो चुका है आप भी बेसन केक का भोग गड़पती बपा का चढ़ाईए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेर करिए अगर अभी तक आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से इसे लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले ताकि मैं कभी भी कोई भी नया वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको जाए तिल देन, बाई बाई